भगवान कहते हैं अनासक्त जीवन जीने के लिए व्यक्ति दूसरा संकल्प करे, मैं धन की मर्यादा रख लूंगा, मैं अमुक सीमा तक कमाऊंगा। ठीक है, बेटा लगता है पांव पे खड़ा हो गया, कमाने खाने लग गया, जिंदगी बन गई, अब उसको भाग्य भरोसे छोड़ दो, पीछे मत लगो। आपको पता है बाप बेटे में टकरार क्यों होती है? पिता टोके बगैर रह नहीं सकता और बेटा टोक टाक सहन कर नहीं सकता। सास बहू में तकरार क्यों होती है? सासू मां टोके बगैर रह नहीं सकती और बहू उसके टोकने को सहन कर नहीं सकती। अगर आपको लगता है बहू ने घर संभाल लिया है तो टोका टोकी बंद कर दो और उसके भाग्य भरोसे घर को छोड़ दो। अगर आपको लगता है बेटे ने धंधा संभाल लिया है, अब वो कमाने खाने लग गया है, अब आप ऑफिस में बैठे हुए अच्छे नहीं लगते, अब तो आप मंदिर में और संतों के द्वार पर बैठे हुए अच्छे लगते हो, क्योंकि अब आपके बच्चों ने पूरा धंधा संभाल लिया, व्यापार संभाल लिया। मुक्त हो जाओ, अपने जीवन की अमुक व्यवस्था की, उसके बाद आदमी मुक्त हो जाए। और जो आपने धन कमाया है ना, मैं अनुरोध करना चाहूंगा, कमाए हुए धन का सदुपयोग भी कर लो, अपने आप में निर्णय कर लो। आपको पता है आदमी अपने जीवन में कमाए हुआ नब्बे परसेंट धन खुद के लिए उपयोग नहीं कर पाता, पीछे वालों के लिए छोड़ जाता है। आपके पास अगर पच्चीस प्लॉट है, पांच प्लॉट है, सोचो आप खुद के लिए उपयोग करेंगे कि पीछे छोड़ के जाएंगे? आपके पास एफडियां हैं, खुद उपयोग करेंगे, पीछे छोड़कर जाएंगे। व्यक्ति के पास धन के तीन ही उपयोग है, या तो अंग लगेगा या संग चलेगा, और दोनों नहीं किया तो जंग लगेगा। फैसला कर लो, या तो अंग लगा लो, खा पी के खुश हो जाओ भाई। नंबर दो, संग ले जाने की व्यवस्था कर लो, अच्छे सत्कर्मों में लगा दो ताकि तुम्हारे साथ चलने की व्यवस्था हो जाए। पर दोनों काम भी नहीं कर पाए तो याद रखना, पीछे पड़ा हुआ धन केवल जंग लगेगा। एक भिखारी भीख मांग रहा था, तभी एक व्यक्ति उधर से गुजरा, उसने एक का सिक्का उसकी थाली में डाल दिया। आजकल अब एक के सिक्के को भिखारी लोग भी नहीं लेते हैं, वो क्या कीमत करते हैं। तो उसने कहा यार यह क्या, या एक रुपए का सिक्का डाल रहा है। उसने कहा मेरा असूल है, मैं एक रुपए से ज्यादा नहीं देता। उसने वो एक रुपया उसको वापस लौटाया। उसने कहा मेरा भी उसूल है, मैं भिखारियों से भीख नहीं लेता। ठीक है ना भाई, तेरा उसूल है, तू एक रुपए से ज्यादा नहीं देता, तो मेरा भी उसूल है, मैं भिखारियों से भीख नहीं लेता। मैं आपको जीवन का पाठ ये पढ़ाना चाह रहा हूं कि हर कोई व्यक्ति अपने जीवन के लिए दूसरा संकल्प कर ले, और वह है धन की मर्यादा। अगर आपके पास सौ साड़ियां हैं, आप नियम बना लो, अब दो साल में नई साड़ी नहीं खरीदूंगी, ठीक है ना। और अगर खरीदूंगी तो पहले पुरानी एक साड़ी दान करूंगी, उसके बाद नई साड़ी खरीदने की कोशिश करूंगी। मर्यादा बना लो। अगर आपको लगता है ना आपके पास सौ तोड़ा सोना है, अच्छा एक बात तय है, दुनिया में कोई भी आदमी सोने को साथ तो ले जा नहीं पाएगा ना।
आपको पता है आजकल सोने में बड़ी गिरावट आई है, पता है कि नहीं आपको? अब इन दिनों में सोने में बड़ी गिरावट आई है। पहले आदमी आठ घंटा सोता था, अब तो व्हाट्सएप में लगा हुआ पांच छह घंटे ही सो पा रहा है। तो सोने में बड़ी गिरावट आई है आजकल। अच्छा, आपने वो वाला सोना सोच लिया होगा, ओहो मैं नींद वाला सोना कह रहा था आपको, वही मैंने कहा सबका चेहरा फक क्यों हो रहा है सोने में गिरावट। तो आदमी वो व्हाट्सएप फेसबुक में लगा रह जाता है, तो सोने में आदमी की बड़ी गिरावट आई है। मैं अनुरोध करना चाह रहा हूं, आदमी अगर अपने जीवन की इन मर्यादाओं को निर्धारित कर लेता है, जीवनगत मर्यादाओं को इंसान अगर निर्धारित कर लेता है, मैं अमुक सीमा तक क्या करूंगा, धन का उपयोग करूंगा, मैं इतनी जमीन, इतनी जायदाद, इतना धन, इन सब चीजों का इतना इतना उपयोग करूंगा। याद रखना, दुनिया में आपके पास जितनी संपत्ति है उससे कहीं ज्यादा भगवान महावीर के पास रही होगी। आपके पास जितनी जमीन जायदाद है उससे ज्यादा उनके पास रही होगी। आपके पास जितनी खूबसूरत पत्नी है उससे ज्यादा हो सकता है उन लोगों की रही होगी। पर उनको पता था जिंदगी में भोगने से जीवन का निर्माण नहीं होता है, आत्मकल्याण तब होता है जब आदमी त्याग कर और बाहर निकल जाता है। और इसीलिए युवा अवस्था में वो छोड़कर दुनिया से निकल गए। अपन तो बूढ़े होने वाले हैं। आज नियम बना लो, पांच करोड़ ले लो, तीन करोड़ ले लो, दो करोड़ ले लो, अरे भाई ज्यादा से ज्यादा आप बहुत पैसे वाले हैं, दस करोड़ तक का ले लो। मैं दस करोड़ तक की चल अचल संपत्ति अपने पास रखूंगा और इसके बाद धंधे व्यापार से अपने आप को मुक्त कर लूंगा। और आपने समय रहते अपने आप को उससे मुक्त कर लिया, आप दुनिया के सबसे सुखी आदमी बन गए। मैंने पहला निवेदन किया, भोग की मर्यादा। सड़क पर चलते हुए कभी किसी पर गलत नजर मत डालो, अपनी आंखों को निर्मल और पवित्र रखो। नंबर दो, मैंने कहा धन की मर्यादा। अगर आपको लगता है आपके पास आवश्यकता से ज्यादा धन है, भगवान ने कहा है मुच्छा परिग्रहो तो मनुष्य के मूर्छा में ही उसका परिग्रह रहता है, और आपको लगता है आपके पास जरूरत से ज्यादा धन है, बाहर निकालो, उलीच दो, ज्यादा रहेगा तो बाढ़ आएगी और समय पर बाहर निकाल दोगे तो पीछे का पानी सुरक्षित रहेगा। नंबर तीन, खान पान की मर्यादा जरूरी है, क्योंकि जिसके खान पान का पता नहीं होता उसके खानदान का भी पता नहीं होता। इसलिए हर व्यक्ति का खान पान बिल्कुल शुद्ध, निर्मल, पवित्र होना चाहिए। अगर हमारे जीवन में अशुद्ध खान पान आ गया है तो हम सब लोगों के लिए शर्म की बात है। मेरे भाई, हमारा खान पान कहां चला गया? हमारे खान पान की निर्मलता कहां चली गई? हमारे खान पान की विशुद्धता कहां चली गई? मैं हर किसी व्यक्ति से आगाह करना चाहूंगा, हमें अपने खान पान के प्रति बहुत पवित्र होना पड़ेगा। न केवल व्यक्ति नॉन वेज का त्याग करे, अपितु वेज में भी कहूंगा हमारा खान पान निर्मल हो, पवित्र हो, शुद्ध हो। होटलों में खाना इंसान के लिए शोभा की बात नहीं। याद रखना, ये त्रिपदी है, पहले होम टू होटल और होटल टू हॉस्पिटल। क्या है? Home to hotel, hotel to hospital. मैं तो साधुवाद देना चाहूंगा कोरोना रोग ने इस दुनिया में, हालांकि बीमार पड़े सो अलग बात है, वो तो प्रकृति की व्यवस्था थी, पर हमारे घर की व्यवस्थाओं को बड़ा सुधार दिया। लोगों के होटलों में खाने की आदत पन कम पड़ गई, बाहर के चारे चरने की आदत पन कम पड़ गई, बाहर का खाना खाने की आदत पड़ कम पड़ गई। और आपको मालूम है, कोरोना एक रोग को हटा दो तो इन 100 सालों में सबसे कम आदमी बीमार इन 8 महीनों में पड़ा, बीमार पड़ा ही नहीं। किसी को याद है कोई अपन बीमार हुए? एकमात्र कोरोना बीमारी को अगर हटा दो, क्योंकि वो तो संक्रमण का रोग था, वो अलग बात है, लेकिन सबसे कम आदमी बीमार इन दिनों में पड़ा, क्योंकि खान पान सुधर गया, बाहर का खाना पीना बंद हो गया, इधर उधर भटकना बंद हो गया, इधर उधर के खान पान खत्म हो गए, आदमी ने अपने घर का शुद्ध निर्मल खाना खाया। इसलिए आपको पता है, मैं तो कहूंगा ब्याह शादियों में भी हर किसी श्रावक भाई बहन को यह निर्णय कर लेना चाहिए कि हम बहुत, अ, संतुलित, नियमित, ज्यादा तला गला, ज्यादा मिठाइयां बनाने के बजाय संयमित भोजन कराएंगे। याद रखना, जो संयम से खाता है वो ज्यादा खाता है और जो असंयम से खाता है वो कम खाता है, क्योंकि कम खाने वाला ज्यादा जीता है और ज्यादा खाने वाला कम जी पाता है। कम खाने वाला ज्यादा जी पाता है और ज्यादा खाने वाला कम जी पाता है। मैं निवेदन करना चाहूंगा, हर समाज में यह व्यवस्था हो जानी चाहिए कि हम ये जो आजकल 10-10 मिठाइयां, 15-15 मिठाइयां, 20-20 सामग्रियां, 80-80 सामग्रियां भोजनों में हो रही है, क्यों धन का इंसान व्यर्थ उपयोग कर रहा है? कोई कोई धन का सार्थक उपयोग कर दो ना। अगर आप अमीर हैं, आपको लगता है मुझे मेरी बेटी की शादी पर 3 करोड़ खर्च करना है, जरूर करो, कौन मना करता है। पर मैं इतना सा अनुरोध करना चाहूंगा, 1 करोड़ में अपनी बेटी की शादी करो और पीछे जो 2 करोड़ बचे हैं उनमें 100 और गरीब कन्याओं की शादी करने का सौभाग्य लो। ये आपकी तरफ से समाज को बहुत बड़ी देन होगी, ये आपकी तरफ से आपके नगर, आपकी जाति, आपको धर्म को बहुत बड़ी देन होगी। ये एक बहुत बड़ा काम यह होगा, धन का अपव्यय होने से बचेगा और 100 परिवारों को कल्याण करने का सौभाग्य आपको मिल जाएगा। अभी आपने थोड़े दिन पहले सुना होगा ना, महाराष्ट्र में एक शादी हुई थी और आपको पता है दोनों ही अमीर परिवार, जैन धर्म के दोनों ही अमीर परिवार थे। दोनों परिवारों ने फैसला किया, अपन कितनी भी मिठाइयां बना दें, लोग जाते समय क्या कहेंगे? लोग बड़े गजब के होते हैं, मैं आपको बताऊं, बड़े गजब के होते हैं। नंबर 1, आपने कितनी भी अच्छी सामग्री बनाई है, बाहर कोई पूछेगा और भैया खाना खा के आ गए? अब वो देखो सामने वाला क्या स्टाइल में बोलेगा, हाँ खा के तो आ गए, खास कोई मजा तो नहीं आया यार। बारह मिठाइयां खा के आए हो, 25 आइटम थे, फिर भी बाहर निकलते समय जिसको बिगाड़ा करना है वो बिगाड़ा ही करेगा, और बाहर निकल कोई खास मजा तो नहीं आया यार। और ऊपर से क्या है, लोग फिर बाहर जाके कहते हैं ये कोई तरीका है, 40-40 आइटम बनाते हैं। अरे भाई, उसने 40 आइटम इसलिए थोड़ी बनाए कि तुम 40 के 40 खा के आओ। खाएंगे 40 में से 44 और बाहर जाके कहेंगे इसने 40 आइटम बनाए। उसने 40 आइटम इसलिए बनाए कि आप कोई भी मनपसंद 8 आइटम खा लो, पर आप हैं लाइन सर चले जा रहे हैं, ये भी खा लूं वो भी खा लूं वहां, और इसमें किसी ने बताया अरे वो वो वहां नहीं है, अरे वो तो मैंने देखा ही नहीं, वापस गए वहां पर।
वो तो मेरे नजर नहीं आया, वो आइटम तो मैंने देखा ही नहीं। और फिर घूम के वापस वहां गए। मेरे भाई, पहले ये तय कर लो जीने के लिए खा रहे हैं या खाने के लिए जी रहे हैं। पहले तय कर लो जीने के लिए खा रहे हैं, खाने के लिए जी रहे हैं। मैं निवेदन करना चाहूंगा, पता है उन लोगों ने क्या किया? महाराष्ट्र में मैं शादी का जिक्र कर रहा था और उन्होंने ये निर्णय लिया, पूरे देश की सबसे चर्चित शादी हुई। उन दोनों परिवारों ने अपना एक बड़ा भूखंड निकाला और उस भूखंड पर 108 छोटे मकान बनाए, लैट्रिन बाथरूम अटैच, 1 BHK के 108 मकान बनाए। और जिस दिन अपने बेटे बेटी की शादी थी, 108 गरीब परिवारों को उन्होंने एक एक मकान अपनी तरफ से बना करके गिफ्ट दिया। ऐसा कोई फैसला होना चाहिए समाज। मैं कहना चाहूंगा, हम जो ये बेवजह के खर्चे करते रहते हैं ब्याह शादियों में, इन पर नियंत्रण होना चाहिए। राजस्थान का एक शहर है जिसका नाम है बालोतरा। मैं आपको बताऊं, उस शहर की खासियत है, जितने अमीर लोग उस शहर में रहते हैं, शायद देश के किसी शहर में जल्दी इतने अमीर जैन परिवार देखने को नहीं मिलेंगे। पर वहां जो अगर 3000 जैनों के घर हैं तो 3 के 3000 घरों में एक ही नियम है, आज तक कोई ये नियम तोड़ ना पाया और इस नियम को तोड़ने की कोई हिम्मत तक ना कर पाया, क्योंकि सकल समाज का नियम है, और वो है सब्जी रोटी दाल चावल सहित 11 आइटम से ज्यादा शादी में आइटम नहीं बनेंगे तो नहीं बनेंगे। इसलिए वहां अमीर से अमीर आदमी की बेटी की शादी आराम से 2-5 लाख में हो जाती है। भगवान कहते हैं जैसे जरूरी है भोग की मर्यादा इंसान के जीवन में हो, वैसे जरूरी है धन की मर्यादा इंसान के जीवन में हो, और वैसे ही जरूरी है तीसरी, और वह है खान पान की मर्यादा इंसान के जीवन में जरूरी हो। मेरे भाई, जब तक 60 के हो जाओ तब तक धन बटोरते रहना। अब जो इंसान को जिंदगी मिली है, आदमी अगर उसमें पुण्य बटोर ले तो तय मानकर चलना, ये भव भी इंसान का सुधरेगा और अगला भव भी इंसान का सुधरेगा। भगवान ने कहा नियम बना लो, पहली मर्यादा भोग की, दूसरी मर्यादा धन की। देख लो, आज आप जाके देख लेना, मेरे पास इतना धन है, मैं आराम से खाऊं, खत्म नहीं होगा। मेरे बच्चे समझ लो न भी कमाएंगे और भी खाएंगे तब भी खत्म नहीं होगा। याद कर लो ना, पूत सपूत तो क्यों धन संचय और पूत कपूत तो क्यों धन संचय। अगर लगता है इतना है कि हम आराम से खा सकते हैं, निकाल लेना। मेरे भाई एक बात याद रखना, कमाने के लिए दिल छोटा चाहिए पर लगाने के लिए आदमी को बड़ा कलेजा चाहिए। जिसके पास भेजा होता है वो कमा सकता है, पर जिसके पास कलेजा होता है वो लगा सकता है। कमाने के लिए भेजा चाहिए, भगवान सबको देता है, पर लगाने के लिए क्या चाहिए? बोलो बोलो बोलो, क्या चाहिए? कलेजा चाहिए। और जब तक इंसान के भीतर कलेजा नहीं होगा, यह सत्य का बोध नहीं होगा, मैं जंग के लिए छोड़ के जाऊंगा कि संग के लिए व्यवस्था कर दूंगा। पीछे रहेगा, जंग लगेगा। कर दोगे अच्छे काम तो क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा, संग चल जाएगा। मैं सुनने वाले हर इंसान से, देश भर में सुनने वाले हर व्यक्ति से इस बात के लिए अनुरोध करूंगा, हर व्यक्ति अपनी आमदनी का एक भाग, अपनी आमदनी का एक हिस्सा, अपनी कमाई का एक हिस्सा, आदमी को अगर तीन बच्चे हैं तो चार हिस्से करने चाहिए, दो बच्चे हैं तो तीन हिस्से करने चाहिए, पांच बच्चे हैं तो छह हिस्से करने चाहिए और चार बच्चे हैं तो पांच हिस्से करने चाहिए। आज ही आप देख लेना, आपके तीन बच्चे हैं, ठीक है, मैं धन के चार हिस्से करूंगा, नंबर एक हिस्सा इसका, दूसरा इसका, तीसरा हिस्सा, नंबर चौथा मेरा, और मेरा हिस्सा जब तक मैं रहूं तब तक मैं उसका उपयोग करूं, और मेरे जाने के बाद परमार्थ काम में, पवित्र काम में, अच्छे काम में, नेकी के काम में, मानवता के कल्याण के काम में जरूर खर्च कर देना, क्योंकि धन कमाते के साथ आपने कोई ना कोई दोष और पाप भी कमाया। याद रखना, धन तो यहीं रह जाएगा पर पुण्य और पाप आपके साथ चला जाएगा। धन यहीं रहेगा, आपने जितना धन कमाया है पूरा परिवार उसका बंटवारा करेगा, पर आपने जो धन के साथ पाप कमाया उसमें कोई भी बंटवारा करने वाला। पूछ लेना आज धर्म पत्नी से जाकर, भाई मैं कभी-कभी धंधे में झूठ भी बोल जाता हूं, कभी-कभी ये भी कर लेता हूं, वो भी कर लेता हूं, कम का ज्यादा, ज्यादा का कम बता देता हूं, तोल भाव में भी ऊपर नीचे कर लेता हूं, पाप तो लगता है। तो मैंने तुझे हीरे की चूड़ी भी बना कर दी, सोने का हार भी बना कर दिया, तो थोड़ा पाप भी तू भोग लेगी। वो कहेगी हीरे जवाहरात तो मैं भोग लूंगी, पर पापों को भोगने वाला जीव अकेला होगा। सोने चांदी हीरे जवाहरात जमीन जायदाद को तो मैं भोग लूंगी, पर पाप जो कमाए हैं उनको भोगने वाला जीव अकेला होगा। इसलिए जरा सोचो, ओ भव मीठो और अगलो भव कौन दीठो। ये भव को तो आपने मीठा कर लिया, पर अगले जन्म की आपने क्या व्यवस्था की। भगवान हमें जीवन का ये दिव्य मार्ग देते हुए आज आत्मज्ञान दे रहे हैं कि अगर व्यक्ति अपने अगले जन्म को भी सुधारना चाहता है तो धन की मर्यादा रखते हुए उसका सदुपयोग कर लो, मन बना लो, मेरी आमदनी का अमुक हिस्सा। हम्म? अगर आपके समझ लो बेटा नहीं केवल बेटी है तो क्या होगा, केवल जवाई जवाई जवाइयों को धन मिलेगा? ना बाबा ना, ज्यादा मोहा शक्ति इंसान के काम के नहीं होती है। आदमी को लगता है मेरी बेटी, मेरा नाता, मेरी दोहिता, मेरा पोता, मेरी पोती। अरे भाई दुनिया और भी है। अपनों के लिए करना बड़ी बात नहीं है, पर जो गैरों के लिए कर दे। कुछ लोग होते हैं जो अपने लिए करते हैं, कुछ लोग होते हैं जो अपनों के लिए करते हैं, पर उससे भी महान वो होते हैं जो गैरों के लिए भी, दीन दुखियों के लिए भी अपने धन का उपयोग कर लेते हैं। निकाल लो, मन बना लो, मैं आपको हिस्सा। अभिनंदन करो दुनिया में रहने वाले उन सब महान लोगों का जिन्होंने अपनी कमाई का नब्बे परसेंट हिस्सा, पचानवे परसेंट हिस्सा, कितने हजार करोड़ रुपए लोगों ने दान करके पुण्य कमा लिया, सत्कर्म में लगा लिए हैं। मेरे भाई, जो छूटना है वो तो छूटेगा ही। आप जितना अपना घड़ा भर लो पानी का, आपको तय करना है। पुण्य का घड़ा आप कितना भरते हैं, पुण्योपार्जन आप कितना कर लेते हैं। अपने धन का संग्रह करने का सौभाग्य तो बहुत लिया, पर लगाने का सौभाग्य मेरे भाई एक बात याद रखना, संग्रह कर कर के केवल मन को सुखी कर सकते हो, पर आपने अगर सत्कर्म में लगा लिया, ठीक है, एक वृद्धाश्रम में बना के जाऊंगा। किसने कहा कि आदमी साथ में धन नहीं ले जा सकता है? अभी थोड़े दिन पहले एक सीए महानुभाव है, वो हमारे पास आए थे। उन्होंने कहा साहब मैं जिसकी फाइलें संभाल रहा हूं वो सेठ मुझे रोज कहता है, यार इस जन्म में तो तूने धन का बड़ा मैनेजमेंट कर दिया, मैं अपने धन को अगले जन्म में भी ले जाना चाहता हूं, इसका कोई तुम मैनेजमेंट कर सकते हो मेरे लिए? सीए वाले ने कहा भाई ये तो मुझे नहीं पता है। वो इंदौर के महानुभाव है, अनुपम सोजतिया, ठीक है। तो उनके जो जिनके यहाँ वो वो उनके फाइलें संभालते हैं, उनमें से एक ने, बड़ा अमीर आदमी वो कहते हैं, उसने कहा भाई मैं कुछ अगले जन्म में अपनी फाइलों का बंदोबस्त करना चाहता हूं, अरे वहां कुछ साथ ले जाना चाहता हूं, उसका क्या है? वो हमारे पास है कि साहब सीए की पढ़ाई में यहाँ के व्यापार के तो सारा मैनेजमेंट हम जानते हैं, जीएसटी वगैरह जानते हैं, पर अगले जन्म में ले जाने की व्यवस्था तो मैं नहीं जानता। और तब मैंने उनको कहा था, मैंने कहा अगर आप अगले जन्म में ले जाना चाहते हैं अपने मालिक को कह देना, किसने कहा कि इस दुनिया में सब कुछ यहीं छूट जाता है। आपके पास जो सोना है आप साथ ले जा सकते हैं, आपके पास जो जमीन है आप साथ ले जा सकते हैं, आपके पास जितने भी दो दो हजार के रुपये हैं, मैं आपको व्यवस्था देता हूं, ये व्यर्थ की बात मत फैलाओ कि तुम्हारा सब कुछ यहीं रह जाएगा, गलत बात है। सब कुछ हमारा साथ जा सकता है, फर्क इतना सा है, जो छोड़कर जाओगे वो यहीं रह जाएगा, जो देकर जाओगे वो साथ चला जाएगा। इतना सा मंत्र है जिंदगी का। अगर आपको लगता है ना आपको साथ ले जाना है, हाँ खड़े होइए पवन प्रभु, आपको अगले जन्म में कितने लाख रुपए साथ ले जाने हैं? जैन धर्म का साथ चाहिए तो वहां क्यों बैठे हो, मेरे पास आके बैठ जाओ, अभी साथ दे देता हूं। फिर वहां क्यों बैठे हो? आपको अगर परमात्मा का साथ चाहिए, जिन शासन चाहिए, मुक्ति का लाभ चाहिए तो निकल के आ जाओ, मुक्ति के मार्ग पर यहां आ जाओ। फिर नहीं नहीं चाहिए कुछ, अभी भी चाहिए, वो है ना बाहर में, बाहर में तो दुकान है आपकी, तो इसका मतलब कुछ तो कुछ तो चाहिए। अब आप सोचो आपको अगले जन्म के लिए कितना चाहिए, हर आदमी सोच ले, बंदोबस्त करना पड़ता है हर चीज का। जैसे यात्रा के लिए निकलो ना तीन दिन के लिए, तभी भी टिफिन तैयार करना पड़ता है। सोचो यहां से कितने जन्मों के लिए निकलोगे, कौन से टिफिन तैयार किए, कौन सा बाता तैयार किया है, कौन से रास्ते की व्यवस्था अपन लोगों ने कर ली है। मैं अनुरोध ये आप लोगों से करना चाहूंगा, हर कोई व्यक्ति आत्मचिंतन कर ले कि मैं अपनी कमाई का दस परसेंट हिस्सा अगले जन्म में लेकर जाऊंगा। और मैं आपको सच्ची बता रहा हूं, अच्छी बहनों, संत लोग अब तक कहते आए ना सारा सोना चांदी ये रह जाएगा, मैं कहता हूं सब साथ ले जा सकते हो, बिल्कुल साथ चला जाएगा। काम केवल इतना सा करना है, अगर यहां छोड़ गए बहुओं के लिए तो वहीं रह जाएगा, पर आपने उसमें से कुछ निकाल कर लगा दिया, किसी पवित्र काम के लिए लगा दिया, मानवता के कल्याण के लिए लगा दिया, एक मंदिर बना दिया, एक उपाश्रय थानक बना दिया, एक कोई धर्मशाला बना दी, कहीं एक रूम बना दिया, किसी हॉस्पिटल में ऑपरेशन थिएटर बना दिया, किन्हीं गरीबों के लिए सराय खाना बना दिया, कहीं पर आपने भोजनशाला खोल दी, कहीं पर आपने अनाथालय का द्वार उद्घाटन कर दिया, कहीं पर आपने वृद्धाश्रम में चार कमरे बना दिए, कहीं पर आपने साल भर वृद्धाश्रम में भोजन की व्यवस्था कर दी। मान कर चलना, पीछे वो रहता है जो आप छोड़कर जाते हैं और साथ में वो चलता है जो आप देके जाते हैं। तो जरा बताओ कितना परसेंट साथ में ले जाना है? भाई साहब आपका शुभ नाम? जय कुमार जैन। हम्म, ठीक है। आपने कितना सोचा अगले जन्म में कितना परसेंट ले जाना है आपको? फिर छोड़ के जाना है। अच्छा, इन्होंने फैसला कर दिया है मुझे अगले जन्म में कुछ नहीं ले जाना, सब यहीं छोड़ के जाना है। ले जाने की इच्छा नहीं है क्या? केवल मैं अपने बच्चों को देना चाहता हूं, मुझे अगले जन्म के लिए कुछ नहीं चाहिए। मेरे भाई, हर इंसान को अपने जीवन की व्यवस्था का ये भाग कर देना चाहिए। आपके कितने बच्चे हैं? तीन बच्चे हैं, तीनों ही कमा रहे हैं मतलब। तो फिर आप किसके लिए कमा रहे हैं? <laughs> इन्हीं लोगों की। नहीं, तीन बच्चों के अलावा किसी और का भी तो करेंगे ना। देखूंगा, अभी तो तीन में ही बसा वो। बैठिए, सिट डाउन। मैं जीवन का पाठ आपको ये पढ़ाना चाह रहा हूं। हर किसी इंसान को, मैंने दो लोगों को इसलिए खड़ा किया ताकि पीछे वाले सब लोगों को जीवन का पाठ मिल सके। पर मैं कहूंगा हर पुरुष को, हर महिला को, अगर आपके पास बीस तोला सोना है तब भी निर्णय कर लो, दस तोला सोना है तब भी निर्णय कर लो, पांच तोला सोना है तब भी निर्णय कर लो। मेरे पास जितना सोना है उसका बीस परसेंट, जमीन तो आपके पास नहीं होगी, रुपये आपके पास नहीं होगे, पर सोना है ना, उसका बीस परसेंट। मेरे पास जो जमीन है उसका बीस परसेंट, दस परसेंट और कम करो, देख लो जितना आपको अगले जन्म में ले जाना हो उतना कर लो। और आपको चाहिए नहीं मुझे अगले जन्म में फकड़ जीना है तो कुछ भी मत करो, ले लोगे हाथ में कटोरा घूमते फिरना। पर आपको चाहिए कि अगले जन्म में एक भिखारी किसी सेठ के दरवाजे पर पहुंचा, जाके कहा कुछ दो, सेठ ने कहा आगे जा, उसने कहा कुछ दो, उसने कहा आगे जा, और उसने कहा मालिक कुछ दो। अंततः जाते जाते भिखारी ने कहा सेठ मैं लेने के लिए नहीं आया था, तुझे देने के लिए आया था, पर तेरी किस्मत में लेना है ही नहीं। मैं देने लेने नहीं आया, मैं तुम्हें देने आया और मैं तुम्हें जीवन की सीख देने आया था। सेठ याद रखना, मैंने पिछले जन्म में किसी को नहीं दिया तो आज मेरे हाथ में कटोरा है, तो इस जन्म में किसी को नहीं देगा तो अगले जन्म में तेरे, बोलो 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 बोलो, तेरे हाथ में कटोरा आने वाला है। अब तू देख ले, तुझे अगर कटोरे से बचना है तो मेरा कटोरा भर दे, और नहीं तो तेरे हाथ में कटोरा आने वाला है। ये जीवन की सच्चाई है। इसलिए हम किसी को अगर दे रहे हैं तो उसका भला नहीं कर रहे। समझ में आई? हम किसी को दे रहे हैं तो उसका भला नहीं कर रहे, हमारे आने वाले कल का हम क्या कर रहे हैं? भला कर रहे हैं। मैं इसलिए आपको जीवन का पाठ पढ़ाते हुए कहना चाहूंगा, हर आदमी संकल्प कर ले, मैं दूंगा। अगर आप पांच सौ रुपये कमाते हैं, दो हजार कमाते हैं, महीने के दस हजार कमाते हैं, एक लाख कमाते हैं, पचास हजार कमाते हैं, अरे इससे ज्यादा कम कमाते हैं, फैसला कर दो मैं क्या दे रहे हैं, खास बात नहीं है किन सद्भावनाओं से दे रहे हैं, खास बात है मेरे भाई कोई ग्यारह लाख का दान दे, कोई ग्यारह रुपये का दान दे, कोई दिक्कत नहीं है। ग्यारह का भी दान कमजोर नहीं है। जो आदमी रोज के पांच सौ रुपये कमाता है, अगर इसमें से वो ग्यारह रुपये निकालता है तो बताओ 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 बताओ, है ना बड़ी बात, बड़ी बात है ना। निकालने की आदत डालो। रोज सुबह उठकर मन में संकल्प करो, आज मैंने कोई नेकी का काम किया कि नहीं किया, किसी की भलाई का काम किया कि नहीं किया। आप में कोई है जिसके घर के बाहर दूब लगी हुई है, बगीचा लगा हुआ है छोटा मोटा, कौन है जिसके घर के बाहर? हाँ दादाजी आपके पास है ना, खड़े हुई है। दादाजी आप बताएंगे वो जो दूब लगी हुई है उसमें रोज क्या डालना पड़ता है? पानी। और अगर पानी डालना बंद कर दिया तो सूख जाएगी। जिंदगी का मंत्र सदा याद रखिएगा, आज जो हरा भरा भाग्य है अगर इसमें सत्कर्म का पानी डालते रहे तो यह अगले जन्म में भी हरा भरा रहेगा, और नहीं डाला तो यह इस जन्म में सारा का सारा सूख करके खत्म हो जाएगा। जैसे हरी घास को हरा रखने के लिए उसमें कुछ डालना पड़ता है, ऐसे भाग्य को हरा भरा रखने के लिए आदमी को सत्कर्म करना पड़ता है। जैसे हरी घास को हरा रखना हो तो कुछ डालना पड़ता है, ऐसे ही भाग्य को अगर हरा भरा रखना है, हर आदमी के भीतर देने का संस्कार होना चाहिए। सोच कर सोचो, सुबह के दस बज गए हैं, आपने सुबह से किसी को कुछ दिया कि नहीं दिया? फिर दोपहर में सोचना, दोपहर के दो बज गए हैं, मैंने आपको कुछ दिया कि नहीं दिया? फिर रात को सोचना सोते समय, अरे रात के दस बज गए, मैंने किसी को कुछ दिया कि नहीं दिया? आपको याद आएगा, हाँ हाँ हाँ, मैंने पत्नी को सोने की चूड़ी ला के दी थी ना। हम्म। चौधरी जी खड़े होइए तो एक बात बताइए, एक व्यक्ति ने अपने बेटे को दो करोड़ का अपना मकान दिया बना करके, उसको इसके बदले में अगले जन्म में क्या मिलेगा? कुछ नहीं मिलेगा, पक्की बात है, पक्की बात है। पर एक आदमी ने किसी अनाथालय में जाकर दो लाख का कमरा बनाया, अगले जन्म में कुछ मिलेगा कि नहीं मिलेगा? तो बुद्धि आई या और दूं आगे? बुद्धि आपको मैं ये दे रहा हूं, आपने अपने बेटे के बर्थडे पर एक लाख की उसको मोटरसाइकिल दी, पर बदले में एक पैसा मिलने वाला नहीं, पर उसी के बर्थडे पर आपने किसी एक आदमी को एक सौ सत्तर रुपए की थाली खिला दी, तो आपको अगले जन्म में मिलने की व्यवस्था हुई कि नहीं? मैं आपको ये आगाह करना चाहता हूं, नब्बे परसेंट धन बच्चों के लिए खर्च करो, परिवार के लिए खर्च करो, परिजनों के लिए खर्च करो, पर आज ईमानदारी से संकल्प कर लो, मैं अपना दस परसेंट मैं अपने अगले जन्म में ले जाने की व्यवस्था करूंगा। लोग कहते हैं कोई साथ में नहीं जाता, बिल्कुल जाएगा। जो इंसान लगाएगा तय है उसके साथ वो माल जरूर जाएगा। और आपको पता है अगर आप दस परसेंट यहां लगा देंगे ना तो वापस आपको हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा, क्योंकि ऊपर वाला एक का तो दस देता ही है ना। वो अपन ने सुना है ना, तुम एक पैसा दोगे वो, अच्छा दस लाख का दस परसेंट कर दो, कितना होगा? एक लाख। एक लाख का दस परसेंट कर दो, कितना होगा? दस हजार। दस हजार का दस परसेंट कर दो, एक हजार। एक हजार का दस परसेंट कर दो, सौ। इतना तो मिलेगा ही मिलेगा ना। अरे भाई उन्होंने दस लाख का, अपन सौ तक तो चले जाएं, अगर आपने दस परसेंट भी लगा लिया तो आपको सौ परसेंट मिल जाएगा। तो क्या मन बनाया आज? दो परसेंट लगा रहे हैं, चलो ताली बजाइए इनके लिए। दो तो निकाल रहे हैं, शायद शाम तक आठ भी शुरू कर देंगे। Thank you so much.